हेलो फ्रेंड नमस्ते तो केसे हैं आप लोग उम्मिद करता हूं सब अच्छे होंगे मेरा नाम है अभीने और आप देख रहे हैं हमारा चैनल अभीने मोई आज की इस वीडियो में आपको बहुत ही महत्पून चीज बताने वाला हूं जैसे आगर आपके फोन की पिन खराब हो जाती है तो उसको आप क्या करते हैं दुकान पर लेके जाते हैं चेंज करवाने के लिए दुकान पर ही लेके जाएंगे ठीक है तो वह चीज में आपको आज इसी वीडियो में उस चीज का सोलीशन करके बताऊँगा कि आपको दुकान पर नहीं लेके जाना है आप अप कुछ बताने वाले हैं तो वीडियो को फ्रेंड्स कहीं भी स्कीप नहीं करना है और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइए तो चलिए फटा-फट आपका समय जादा नहीं लेते हुए वीडियो को करते हैं अधिक है और ज्यादा तर सीटाइप आप अला कनेक्टर तो खराब होता ही नहीं यह तो बहुत लंबा चलता है चार्ज साल तक चलते हैं खराब होने की लाई नहीं नहीं है अब इसको हम सबसे पहले बढ़िए आपको चार्जिंग करके चेक करवा देते हैं यह देखिए अपने आप निकल रही है यह चार्जिंग सुलो हो रहा है तो उसको कैसे करना पड़ेगा यह देखिए मैं आपको दिखा देता हूं करके आपके पास सिम्टी हो या फिर स्ट्राइप का कुछ कटर हो यह सुई वही पिन बगएरा कुछ भी हो से आप इसको सही कर सकते हैं करना क्या है अपने वा यह पीन है इसकी यह वाली फिन को हमें साफ करना इस में क्या होता है है उसके कारंण से यह करणining नहीं हो पाता है तो यह देखिए हम इसका फेले पूरा कचरधा निकाल लेता है यह कितना कचरध gera फसे इसकें अंदर आप देख सकते इन वह इस तर कि यह इतना कच्रा भरा हुआ इसके अंदर कि यह पूरा एकदम किलीन हो चुका है देख सकते हैं आप एकदम कुछ भी नहीं है इसमें ठीक है अब चेक कर लेते हैं चार्जिंग करके यह पूरी तरह से बेड़ गई है और यह हमारा फोन भी चार्जिंग होने लगा है यह देखिए बहुत ही आसान है इस तरह से आप अपने मोईल को घर पे ही ठीक कर सकते हैं और अगर यही चीज़ अगर आप दुकान पर लेके जाते तो आपके 200-300 रुपे चार्जिंग इसक अगर वीडियो अच्छी लगी होगी आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो था हमारे चेनल को लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करें इस वीडियो में इतना ही बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक तक लिए गुड़ाइब